Hello students, I am Ruchika and welcome to our YouTube channel MD Career Classes. कैसे हो आप सब लोग? I hope आप सब लोग अच्छे होंगे। तो आज सबसे पहले मैं आप लोगों को सबको thank you बोलना चाहूँगी। हमारे हज़ार सब्सक्राइबर पूरे हो गए हैं विद इन अ मंथ। एक महीने के अंदर हज़ार सब्सक्राइबर्स पूरे हो गए हैं हमारे। तो इस सबका मैं आप लोगों को thank you बोलना चाहूँगी। Thank you हम लोगों को सपोर्ट करने के लिए। और इसी तरह से हमारे चैनल को लाइक करते रहिए, सब्सक्राइब करते रहिए और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करना अगर आप लोगों को पसंद आए तो, ठीक है। फिर से एक बार फिर से thank you आप लोगों का हमारे चैनल के साथ जुड़े रहने के लिए, ठीक है। तो अब हम लोग वापस पढ़ाई की ओर चलते हैं। तो जैसा कि साइंस में हमारा acid बेस एंड सॉल्ट वाला मतलब अम्ल क्षार वाला चैप्टर चल रहा था, इसकी दो तीन वीडियोस मैं ऑलरेडी अपलोड कर चुकी हूँ। उसके आगे का आज हम लोग कंटिन्यू करेंगे। अम्ल और क्षार इस सब का तो हम लोग पढ़ चुके हैं। आज हम लोग लवण के बारे में मतलब सॉल्ट के बारे में डिस्कस करेंगे, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं। देखो, एक बार तो मैं आप लोगों को रिवाइज करा देती हूँ जो हमने लास्ट पढ़ा था कि acid और बेस में डिफरेंस क्या है। Main difference between acid and base बताओ क्या क्या डिफरेंस थे। अम्ल क्या होता है और क्षार क्या होता है, ये सब चीज़ें हम लोग पहले पढ़ चुके हैं। acid क्या होता है? acid वो होते हैं जो H पॉजिटिव आयन देते हैं वाटर में, मतलब पानी में घुलने पर H पॉजिटिव आयन देते हैं। और दूसरी साइड जो बेस होते हैं क्षार, वो क्या होते हैं? वो OH नेगेटिव आयन मतलब हाइड्रोक्साइड आयन देते हैं पानी में, ठीक है। ये तो मेन डिफरेंस हो गया। और क्या होता है, पीएच का मान किसका सात से कम होता है और किसका सात से ज़्यादा होता है। तो जो हम लोगों ने acid पढ़ा था, अम्ल होते हैं जो, उनका पीएच का मान सात से कम होता है और जो बेस होते हैं उनका पीएच का मान सात से ज़्यादा होता है। और क्या डिफरेंस देखा था हम लोगों ने अम्ल और क्षार में? एक ये देखा था जो acid होते हैं वो खट्टे होते हैं और दूसरी साइड जो बेस होते हैं वो हमारे कड़वे होते हैं। और क्या देखा था एक बार रिवाइज, हाँ एक लिटमस पेपर वाला था, आपको याद भी कराया था मैंने इस तरह से। देखो एक ट्रिक बताई थी ना आप लोगों को, ऐसे ध्यान रखना, बार बार में बी से हो गया हमारा ब्लू और आर हो गया हमारा रेड। ए क्या है? acid, मतलब जो acid या कह सकते हो अम्ल होते हैं वो ब्लू को रेड में कन्वर्ट करते हैं लिटमस पेपर को ना। और जो हमारे बेस होते हैं वो उल्टा होता है, वो रेड को ब्लू लिटमस पेपर में कन्वर्ट करेंगे, ठीक है। और क्या डिफरेंस देखा था हम लोगों ने, जो acid होते हैं वो सोर इन टेस्ट होते हैं, सोर मतलब खट्टे, जो अम्ल होते हैं वो खट्टे होते हैं स्वाद में, और जो बेस होते हैं वो बिटर, बी से बेस, बी से बिटर, बिटर मतलब कड़वे। acid तो खट्टे होते हैं और बेस जो होते हैं हमारे वो कड़वे होते हैं।
दूसरा पॉइंट है हमारा turn blue litmus to red. जो अम्ल होते हैं वो ब्लू लिटमस पेपर को रेड में कन्वर्ट करते हैं और जो बेस होते हैं वो रेड को ब्लू में करते हैं। तीसरा हम लोगों ने देखा था मिथाइल ऑरेंज वाला, ये मैंने आप लोगों को बताया था, ये रेलवे के एग्जाम में आ भी रखा है कि जो ACID होते हैं वो मिथाइल ऑरेंज जो इंडिकेटर होता है ना उसको रेड में कन्वर्ट करते हैं, ठीक है। कौन करते हैं? ACID. और जो बेस होते हैं वो मिथाइल ऑरेंज को येलो में कन्वर्ट करते हैं। ये दोनों आप ध्यान रखना, ACID तो रेड में करते हैं और जो बेस होते हैं वो येलो में करते हैं, ठीक है। और क्या, acid do not give soapy touch, और जो बेस होते हैं वो सोपी टच होते हैं, फिसलने वाले, थोड़ी सोपी से टाइप के टच होता है किसका, बेस का, ACID का ऐसा नहीं होता। और ये छठा पॉइंट जो मैंने आप लोगों को अभी बताया, give hydrogen ion in solution, मतलब पानी में घुलने पे, वाटर में डिजोल्व होने पे हाइड्रोजन आयन देते हैं, मतलब एच पॉजिटिव आयन देते हैं, ठीक है। कौन? ACID. और जो बेस होते हैं वो हाइड्रोक्साइल आयन देते हैं, हाइड्रोक्साइल मतलब O H negative, O H negative ion देते हैं पानी में डिजोल्व करने पर, ठीक है। ये तो मेन डिफरेंस हो गए हमारे ACID और बेस के बीच में, मतलब अम्ल और क्षार के बीच में क्या क्या डिफरेंस है। ये खट्टे होते हैं, इनका पीएच का मान कम होता है, ब्लू लिटमस को रेड में कन्वर्ट करते हैं, मिथाइल ऑरेंज को रेड में कन्वर्ट करते हैं, do not give soapy touch नहीं देते, हाइड्रोजन आयंस देते हैं पानी में, और इसका जस्ट उल्टा हो जाएगा हमारा क्षार का, मतलब बेस का, ठीक है। ये तो आप लोगों को बस रिवाइज कराने के लिए था, ये सब चीज़ें मैं आप लोगों को पिछली वीडियो में भी बता चुकी हूँ, ठीक है। तो आज हम लोग सॉल्ट का स्टार्ट करते हैं, लवण, कि लवण क्या होता है। तो क्या होता है लवण, सॉल्ट मतलब, देखो सबसे पहले तो आपको ये पता होना चाहिए सॉल्ट बनता कैसे है। ये भी आपके रिएक्शन मैंने पिछली वीडियो में कराई थी आप लोगों को कि जब ACID है वो बेस के साथ रिएक्ट करता है तो क्या बनता है, सॉल्ट। मतलब जब अम्ल क्षार के साथ क्रिया करेगा तो सॉल्ट बनेगा हमारा। देखो इसकी डेफिनेशन क्या है, in chemistry a substance produced by reaction of acid with base, मतलब जब ACID बेस के साथ क्रिया करता है तो क्या बनता है हमारा, सॉल्ट यानी लवण, ठीक है। ये आप लोगों के पहले भी आई थी, पिछली वीडियो में भी बताया था मैंने। A salt consist of positive ion, मतलब सॉल्ट मतलब जो लवण होता है उसके पास एक तो पॉजिटिव आयन होता है जिसको हम लोग बोलते हैं केटायन, और ऑफ अ बेस मतलब बेस का होता है पॉजिटिव आयन, और दूसरी साइड क्या होता है नेगेटिव आयन जिसको हम बोलते हैं अनायन। मतलब पॉजिटिव हो गया हमारा केटायन और नेगेटिव को बोलते हैं हम लोग अनायन। वो किसका होता है हमारे ACID का, ए से ACID, ए से अनायन, ठीक है। The reaction between acid and base is called neutralisation reaction, क्योंकि न्यूट्रल हो जाता है, बैलेंस हो जाता है। जब ACID की रिएक्शन हम बेस के साथ कराते हैं ये और सॉल्ट बनता है, इसको हम लोग बोलते हैं न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन, हिंदी में बोलते हैं उदासीनीकरण प्रतिक्रिया, ठीक है। इसका एग्जाम्पल देख लो, जैसे NaCl हो गया, NaCl, Na पे पॉजिटिव होता है, Cl पे नेगेटिव होता है, ठीक है। इस तरह से जैसे ये भी एक सॉल्ट है। क्षार के साथ अम्ल की प्रतिक्रिया से उत्पन्न पदार्थ, ठीक है। सॉल्ट क्या हो गया, क्षार के साथ मतलब बेस के साथ अम्ल मतलब ACID की रिएक्शन को से जो बनता है हमारा पदार्थ उसको बोलते हैं हम लोग सॉल्ट। नमक में क्षार का धनात्मक आयन, धनात्मक आयन होता है जिसको धनायन बोलते हैं, और ACID का मतलब अम्ल का ऋणात्मक आयन होता है जिसको हम क्या बोलते हैं, आयन, ठीक है। और अम्ल और क्षार के बीच की प्रतिक्रिया को उदासीनीकरण प्रतिक्रिया कहा जाता है। जब अम्ल क्षार के साथ प्रतिक्रिया करता है और लवण बनाता है ना, इस पूरी रिएक्शन को, इस पूरी प्रतिक्रिया को हम लोग क्या बोलते हैं, न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन या फिर उदासीनीकरण प्रतिक्रिया, क्योंकि बैलेंस बन गया, न्यूट्रल हो गया, पॉजिटिव नेगेटिव दोनों बैलेंस बन गया, जीरो आ गया ना चार्ज, ये Na प्लस हो गया और ये Cl नेगेटिव हो गया जैसे, ठीक है। तो इस रिएक्शन को हम लोग बोलते हैं उदासीनीकरण प्रतिक्रिया। ये देखो, ये रिएक्शन बता रखी है आप लोगों को। When acid reacts with base it forms salt and water. ये आप लोगों ने देखी हुई है। ये ACID है, ये किसी भी बेस के साथ यानी क्षार के साथ रिएक्ट करता है तो क्या बनता है हमारा, लवण मतलब सॉल्ट और साथ में वाटर। वाटर का फॉर्मूला होता है हमारे H2O। Acid, acid कोई भी ले लो, जैसे मैंने ले लिया हाइड्रोक्लोरिक ACID मतलब HCl। इसकी रिएक्शन हम लोगों ने करा दी कोई बेस के साथ। बेस क्या हो गया, जैसे NaOH ले लो, सोडियम हाइड्रोक्साइड, तो क्या बनेगा, कोई सॉल्ट बनेगा, क्योंकि देखो ये HCl है ना, ये इसके साथ चला जाएगा, तो ये क्या बन गया हमारा NaCl, और साथ में क्या निकलेगा, पानी मतलब वाटर, ठीक है। और इस रिएक्शन को हम लोग क्या बोलते हैं, न्यूट्रलाइजेशन, न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन या फिर उदासीनीकरण प्रतिक्रिया, ठीक है। ACID जब बेस के साथ रिएक्ट करता है तब सॉल्ट और वाटर बनता है। इस रिएक्शन को हम लोग बोलते हैं उदासीनीकरण प्रतिक्रिया। ACID ले लिया, जैसे मैंने हाइड्रोक्लोरिक ACID ले लिया, बेस जैसे NaOH, इसका नाम होता है सोडियम हाइड्रोक्साइड, इन दोनों की आपस में क्रिया कराई तो ये Na और Cl जुड़ गए, और ये H और ये H और एक O, क्या बन गया, वाटर, पानी साथ में बाहर निकल गया, ठीक है। ये आप लोगों को एग्जाम्पल दिखा रखा है, HCl acid की क्रिया कराई हमने NaOH के साथ तो क्या बन गया, NaCl और H2O। इस रिएक्शन को हम लोग बोलते हैं न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन या फिर उदासीनीकरण प्रतिक्रिया, ठीक है।
चलिए आगे देखते हैं। ये देखो क्या लिखा हुआ है, नमक में मतलब लवण में दोनों प्रकार के आयनों का संयोजन इस प्रकार होता है, मतलब दोनों जो आयन है ना पॉजिटिव और नेगेटिव, वो इस प्रकार से जुड़े होते हैं कि धनात्मक आवेश और ऋणात्मक आवेश, मतलब पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों के बीच संतुलन रहता है, मतलब बैलेंस बना हुआ होता है पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों के बीच में। और नमक का शुद्ध आवेश शून्य होता है, मतलब जो चार्ज होगा ना, रिजल्टेंट चार्ज होगा वो जीरो होगा, क्योंकि पॉजिटिव और नेगेटिव ने बैलेंस बना रखा है। तभी तो इस रिएक्शन को हम लोग न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन बोलते हैं। The combination of both types of ion in a salt is such that there is a balance between positive charge and negative charge. मतलब जो पॉजिटिव वाला चार्ज है और जो नेगेटिव चार्ज है वो बराबर मात्रा में है, बैलेंस बना हुआ है दोनों का। And the net charge of salt is zero. जैसे सपोज करो आपको पॉजिटिव चार्ज है प्लस दस और नेगेटिव है माइनस दस, तो बैलेंस तो जीरो हो गया ना हमारा। इस तरह से जितना पॉजिटिव है उतना ही नेगेटिव है, तो जो नेट का चार्ज आएगा लवण का वो हो गया जीरो। ठीक है, ये कहने का मतलब है, इसलिए इसको हम लोग बोलते हैं न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन, न्यूट्रल हो गया। आगे क्या कह रखा है, salts are generally formed by combination of cation of metal and anion of non metal. कि जो लवण होता है वो किससे मिलके बना हुआ होता है, मेटल मतलब धातु का तो कैटायन और नॉन मेटल का अनायन। ठीक है, कैटायन किसका होता है, मेटल का, और अनायन होता है हमारे नॉन मेटल मतलब अधातु का। लवण आमतौर पर धातु के धनायन और अधातु के ऋणायन से के संयोजन से बना, दोनों के जोड़ने से जो बनता है हमारा वो होता है हमारा लवण। ठीक है, ये तो बेसिक था कि ACID जब बेस के साथ रिएक्ट करता है तो हमारा सॉल्ट और वाटर बनता है, और सॉल्ट इस रिएक्शन को हम लोग बोलते हैं उदासीनीकरण प्रतिक्रिया या फिर न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन। ठीक है, इस तरह से। आगे हम लोग देखते हैं टाइप्स ऑफ सॉल्ट, मतलब जो लवण है वो कितने प्रकार का हो सकता है। ठीक है, तीन टाइप का होता है, एक तो होता है एसिडिक सॉल्ट, एक बेसिक सॉल्ट और एक न्यूट्रल सॉल्ट। एसिडिक मतलब अम्लीय लवण, दूसरा क्षारीय और तीसरा न्यूट्रल होता है जो। ठीक है, तो सबसे पहले हम लोग देखते हैं एसिडिक सॉल्ट। एसिडिक सॉल्ट कौन सा होता है, जो बना हुआ होता है हमारे स्ट्रॉन्ग ACID, ACID यानी अम्ल, प्लस वीक बेस से मिलके, कमज़ोर क्षार से मिलके बनता है, वो होता है हमारा एसिडिक सॉल्ट। एसिडिक सॉल्ट या अम्लीय लवण। ठीक है, चलो इसकी डेफिनेशन देख लेते हैं। इसका एग्जाम्पल हो गया जैसे N H four C L, अमोनियम क्लोराइड, ठीक है। देखो ये लिखा हुआ, a salt that is formed as a result of reaction between, किसकी रिएक्शन होती है, बिटवीन वीक बेस, ये रहा वीक बेस की स्ट्रॉन्ग ACID के साथ। अगर एसिडिक सॉल्ट है तो ACID स्ट्रॉन्ग लेना है और बेस वीक लेना है, ठीक है। जिसकी डेफिनेशन पूछी हुई है, जो आप लोगों से पूछा हुआ है ना, वो तो स्ट्रॉन्ग होगा और जिसके साथ वाला है वो वीक होगा। जैसे एसिडिक सॉल्ट है तो ACID तो स्ट्रॉन्ग है पर बेस है जो वो वीक है, उसको बोलते हैं हम लोग एसिडिक सॉल्ट। इसके एक दो एग्जाम्पल ध्यान में रख लेना, जैसे N H four C L ammonium chloride हो गया हमारा, सी ओ एस ओ फोर हो गया, कॉपर सल्फेट, ये सब क्या हो गए एसिडिक सॉल्ट। जो नमक या लवण कमजोर क्षार मतलब वीक बेस और मजबूत अम्ल, जिसका पूछा हुआ है वो मजबूत होगा। एसिडिक सॉल्ट है तो अम्ल मजबूत होगा और क्षार कमजोर होगा, के बीच प्रतिक्रिया के परिणाम से बनता है। एग्जाम्पल है एन एच फोर सी एल हो गया और सी ओ एस ओ फोर, ठीक है। एसिडिक सॉल्ट स्ट्रॉन्ग ACID और वीक बेस मतलब मजबूत अम्ल और कमजोर क्षार से मिलके बनता है। और जैसे दूसरा हो गया हमारा जो बेसिक वाला होगा वो उल्टा होगा, उसमें बेस स्ट्रांग होगा और ACID वीक होगा, जस्ट इसके उल्टा होता है। चलो देखते हैं बेसिक का। जो बेसिक सॉल्ट होता है हमारे वो बनता है स्ट्रॉन्ग बेस मतलब मजबूत क्षार और कमजोर अम्ल, ठीक है, वीक ACID से मिलके ऐसे बनता है हमारा बेसिक सॉल्ट मतलब क्षारीय लवण। देखो इसकी definition, a salt that is formed as a result of reaction between, किसके बीच की रिएक्शन होती है, वीक ACID, ये रहा कमजोर अम्ल और स्ट्रॉन्ग बेस मजबूत क्षार से मिलके, तो वो होता है हमारा बेसिक सॉल्ट। इसके एग्जाम्पल हो गए C H three C double O N A, N A two S, ठीक है। आप लोगों को पूछ लेंगे कि इसमें से बेसिक सॉल्ट कौन सा है, चार ऑप्शंस दे देंगे, N A two S, N H four C L, C H three C O N A, तो आप लोगों को पता होना चाहिए, ठीक है। ये बनता है स्ट्रॉन्ग बेस और वीक ACID से, ये हो गया हमारा बेसिक सॉल्ट। वह नमक जो कमजोर अम्ल से और मजबूत क्षार के बीच की प्रतिक्रिया से बनता है, एग्जाम्पल एन ए टू एस और C H three C double O N A, ठीक है। एसिडिक सॉल्ट है तो स्ट्रॉन्ग ACID होगा, वीक बेस होगा। अगर बेसिक सॉल्ट है तो स्ट्रॉन्ग बेस होगा, वीक ACID होगा, ठीक है, एक दूसरे का उल्टा है एकदम। ये हो गया हमारे दूसरा। अब तीसरा कौन सा है हमारा, न्यूट्रल सॉल्ट। न्यूट्रल सॉल्ट, तटस्थ नमक बोलते हैं इसको ना, तटस्थ लवण या नमक, ठीक है। ये बनता है हमारा, पहले में तो एक स्ट्रांग था एक वीक था, अब इसमें या तो दोनों स्ट्रांग होंगे, दोनों मजबूत होंगे, या फिर दोनों ही कमजोर होंगे। देखो ये बन सकता है हमारे स्ट्रॉन्ग ACID और स्ट्रॉन्ग बेस के साथ, ठीक है। या फिर उल्टा क्या हो जाएगा, वीक ACID और वीक बेस, मतलब या तो दोनों स्ट्रांग होंगे, दोनों मजबूत होंगे, या फिर दोनों ही कमजोर होंगे। पहले वाले में एक मजबूत था तो एक कमजोर था, ठीक है। इसका देखो, जो नमक प्रबल अम्ल मतलब स्ट्रॉन्ग ACID और प्रबल क्षार स्ट्रॉन्ग बेस के बीच प्रतिक्रिया के परिणाम स्वरूप बनता है, उसे हम कहते हैं तटस्थ नमक या फिर तटस्थ लवण। उदाहरण के लिए NaCl, KNO3 आदि, ठीक है। जो NaCl होता है हमारा सोडियम क्लोराइड, वो न्यूट्रल सॉल्ट होता है, ठीक है, क्योंकि वो किससे बनता है हमारा NaCl कैसे बनता है हमारे NaOH से और HCl से मिलके। अब दोनों ही स्ट्रॉन्ग है। NaOH क्या होता है, बेस है, ये भी स्ट्रॉन्ग बेस है, मतलब मजबूत क्षार है, और जो HCl है वो मजबूत अम्ल है, तो ये दोनों स्ट्रॉन्ग से मिलके बना है, तो ये क्या हो गया हमारा न्यूट्रल, मतलब तटस्थ, ठीक है। A salt that is formed as a result of reaction between, देखो strong acid and strong base, मजबूत क्षार और मजबूत अम्ल से मिलके बना हुआ है। एग्जाम्पल ये मेन ध्यान रखना NaCl, जो नॉर्मल नमक हम लोग यूज करते हैं खाने में वो होता है हमारा NaCl। तो ये क्या होता है, एक न्यूट्रल सॉल्ट। आप लोगों से पूछ ले, पूछ सकते हैं जो नमक या जो लवण हम खाने में यूज करते हैं वो कौन से टाइप का होता है। ए ऑप्शन आ जाएगा एसिडिक, फिर बेसिक, फिर न्यूट्रल या फिर कोई नहीं। तो क्या आ गया हमारा न्यूट्रल। जो NaCl जो खाने में नमक यूज करते हैं वो होता है हमारा न्यूट्रल सॉल्ट, ठीक है। तो आप लोगों को तीनों टाइप समझ में आ गए, नमक होता क्या है, उसके तीनों प्रकार कौन से हैं, एसिडिक, बेसिक और न्यूट्रल, ठीक है। तीन टाइप का होता है लवण हमारा। चलिए आगे देखते हैं। अब ये वाला टेबल बहुत इंपॉर्टेंट है ना, इसको अच्छे से करना, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। आपके केमिस्ट्री का अगर इस चैप्टर में से पेपर आता है तो एक ना एक क्वेश्चन तो इसमें से आ ही जाएगा, ठीक है। इस चैप्टर से अगर कोई भी क्वेश्चन आता है आपके कंपटीशन एग्जाम में तो एक ना एक क्वेश्चन तो इसी में से मिल जाता है। देखो आप लोगों को ना या तो कॉमन नेम दे देते हैं, केमिकल फार्मूला पूछ लेते हैं, या कई बार उल्टा कर लेते हैं, केमिकल फार्मूला दे रखते हैं उसका कॉमन नेम पूछ लेते हैं। देखो पहला दे रखा है हम लोगों का बेकिंग सोडा। बेकिंग सोडा जो घर पे हम लोग यूज़ करते हैं ना खाने में फ्लफीनेस के लिए, जैसे इडली वगैरह बनाने के लिए, केक वगैरह में जो यूज़ होता है वो होता है हमारा बेकिंग सोडा। इसका केमिकल नेम क्या होता है, एक सेकेंड, इसका केमिकल नेम होता है हमारा सोडियम बाइकार्बोनेट और इसका केमिकल फॉर्मूला होता है NaHCO3।
यहाँ लिख के दिखा देती हूँ अगर वहाँ पे दिखाई नहीं दे रहा सही से तो। बेकिंग सोडा, इसका फॉर्मूला होता है हमारे NaHCO3, ठीक है। सोडियम बाइकार्बोनेट नाम होता है इसका, केमिकल नेम सोडियम बाइकार्बोनेट, ठीक है। ये हो गया हमारा बेकिंग सोडा। अगला क्या है, वॉशिंग सोडा, जो वाटर की हार्डनेस को हटाने के लिए काम आता है। इसका नाम होता है सोडियम कार्बोनेट और इसका फॉर्मूला होता है N A two C O three dot ten H two O, ठीक है। वॉशिंग सोडा मतलब सोडियम कार्बोनेट, वो तो था सोडियम बाइकार्बोनेट, ये है सोडियम कार्बोनेट, तो दोनों में कंफ्यूज मत होना, बस इतना थोड़ा सा ही फर्क है इनके फॉर्मूले में भी, तो थोड़ा ध्यान रखना। बेकिंग सोडा कौन सा था, वॉशिंग सोडा कौन सा था। बेकिंग सोडा था सोडियम बाइकार्बोनेट, देखो बी से बेकिंग और बी से बाइकार्बोनेट, ठीक है। और वॉशिंग सोडा है हमारे सोडियम कार्बोनेट, इसका फॉर्मूला होता है N A two C O three dot ten H two O, N A two C O three dot ten H two O. ये भी बहुत आता है आपके, plaster of Paris, plaster of Paris, इसको शॉर्ट में पीओपी भी बोलते हैं। ये किसमें यूज होता है, अगर कोई फ्रैक्चर वगैरह हो जाता है तो जो प्लास्टर यूज करते हैं ना वो यही वाला होता है, ठीक है। इसका फॉर्मूला होता है हमारे C A S O four dot half H two O, ठीक है। ये बहुत बार पूछा जाता है। और अगर इसकी रिएक्शन हम कराते हैं, मतलब three by two H two O और ऐड कर देते हैं ना, तो क्या बन जाता है हमारा जिप्सम। ये दोनों इंपॉर्टेंट है, टू एच टू ओ, इसको क्या बोलते हैं, जिप्सम। तो ये दोनों ध्यान रखना, प्लास्टर ऑफ पेरिस कौन सा है और जिप्सम कौन सा है। अगर C A S O four dot half H two O है वो तो है प्लास्टर ऑफ पेरिस, और अगर उसमें तीन बटा दो एच टू ओ और पानी ऐड कर दिया तो क्या बन जाएगा, C A S O four dot two H two O. इसको हम लोग बोलते हैं जिप्सम। इन दोनों के फॉर्मूले याद रखना, ठीक है, पूछे जाते हैं ये। मैं खाली वही वही बता रही हूँ जो आप लोगों की इंपॉर्टेंट है, जो काफ़ी बार एग्जाम में आ रखे हैं। ऐसे तो बहुत सारे होते हैं, पर ये एटलीस्ट इतना तो याद ही रखना आप लोग। ये देखो plaster of Paris C A S O four dot half H two O. एक होता है हमारा ब्लीचिंग पाउडर, ब्लीचिंग एजेंट जो हम यूज़ करते हैं, ये भी काफ़ी बार आ रखा है, ये भी इंपॉर्टेंट है। इसका फॉर्मूला होता है C A O C L two, C A O C L two, और इसका नाम होता है हमारे कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड। आप लोग उसे पूछ लेंगे ब्लीचिंग पाउडर का फॉर्मूला क्या है, चार ऑप्शन दे देंगे, तो ध्यान रखना इसका फॉर्मूला होता है C A O C L two, calcium oxychloride. ये जिप्सम वाला जो भी बताया मैंने आप लोगों को।
ये जो वाटर ऐड, जो पीओपी में पानी ऐड करके बनता है, C A S O four dot two H two, ये रहा calcium sulphate dihydrate, C A S O four dot two H two. इतने तो कम से कम याद ही रखना आप लोग। वॉशिंग सोडा का क्या होता है, ब्लीचिंग पाउडर क्या होता है, baking soda, plaster of Paris, gypsum, ये तो चार पांच तो बहुत ही मेन है, एक ना एक क्वेश्चन तो इसी में से पूछ लेते हैं। आप लोगों को केमिकल नेम भी याद रखना है, कॉमन नेम भी और इनका फॉर्मूला भी, ठीक है, ये ध्यान रखना थोड़ा सा टेबल। हाँ, अब ये टॉपिक है हमारा पीएच स्केल। आप लोगों ने एनसीईआरटी में या कहीं भी देखी होगी, एक स्केल होती है, एक से लेके चौदह तक नंबर होते हैं उसमें। देखो इस तरह से वन से फोर्टीन तक नंबर होते हैं पीएच। इसको बोलते हैं पोटेंशियल ऑफ हाइड्रोजन, मतलब हाइड्रोजन की पावर होता है ये एक तरह से। ये सेंटर में क्या आता है हमारे सेवन, सेवन क्या होता है न्यूट्रल, और न्यूट्रल पीएच किसकी होती है सेवन, वाटर की, पानी की, ठीक है। और सात से कम क्या होता है हमारे acid, एसिडिक करेक्टर, और सात से लेके चौदह तक होता है हमारे बेसिक। तो इसमें से क्वेश्चन इस तरह से आते हैं ना, आप लोगों से पूछ लेंगे कि जैसे कॉफ़ी है, कॉफ़ी का पीएच कितना होता है, ब्लड होता है जो हमारा उसका पीएच कितना होता है, वाटर का कितना होता है, और acid का पीएच मान कितना होता है। अभी बताया था सात से कम होता है वो acid होता है, और जो सात से ज़्यादा होता है वो होता है हमारा बेस, ठीक है। तो बता देती हूँ किस तरह से क्वेश्चन आते हैं इसमें। डेफिनेशन देख लो। In chemistry also refer to as acidity और बेसिक, ये रहने दो, आ, इसको क्या बोलते हैं हम लोग, potential of hydrogen, P H, P से पोटेंशियल ऑफ हाइड्रोजन, या फिर कई बार पावर ऑफ हाइड्रोजन भी बोलते हैं। It is a logarithm scale used to specify the acidity और बेसिसिटी ऑफ एक्वस सॉल्यूशन। इतना ज़्यादा आप लोगों को ध्यान रखने की ज़रूरत नहीं है, मैं आपको डायरेक्ट वही बताऊंगी जिसमें से पेपर में क्वेश्चन आते हैं। Acidic solution are measured to have lower pH value, मतलब जो acid होता है उसकी पीएच वैल्यू कम होती है, और जो बेस या फिर अल्कलाइन होते हैं उनकी पीएच वैल्यू ज़्यादा होती है। पूरा मतलब होता है पावर ऑफ हाइड्रोजन, यानी हाइड्रोजन की शक्ति। हाइड्रोजन के अणु किसी चीज़ में उसकी अम्लीयता या क्षारीय प्रवृत्ति को तय करते हैं, मतलब बताते हैं कि उसमें acid करेक्टर कितना है और क्षारीय करेक्टर कितना है, मतलब अम्ल करेक्टर प्रकृति कितनी है उसमें। मतलब अगर किसी लिक्विड या प्रोडक्ट का पीएच एक या दो है तो वह अम्लीय है। मतलब किसी का पीएच अगर एक दो तीन उस साइड है, लेफ्ट साइड में एकदम सात से कम है, तो वो क्या है, acid या अम्लीय। और अगर पीएच का वैल्यू तेरह या चौदह है, मतलब राइट साइड में सात से ज़्यादा है, तो वो क्या हो गया, बेस या फिर क्षार। और अगर पीएच मान सात है तो वो क्या होता है, न्यूट्रल।
ये बताया आप लोगों को। सात होता है हमारे न्यूट्रल, सात से कम ACID, सात से ज़्यादा होता है हमारे बेस। तो ना ऐसे आपको काफ़ी चीज़ों का पूछा जाता है, ब्लड का पीएच पूछा जाता है, वाटर का कितना होता है, कॉफ़ी का कितना होता है, तो ये सब आप लोगों को थोड़ा सा ध्यान रखना है। ये टेबल बहुत इंपॉर्टेंट है, इंपॉर्टेंट। सारे याद नहीं हो सके तो मैं आपको मेन मेन बता दूंगी जो एग्जाम में क्वेश्चन आते हैं। देखो आप लोगों से पूछा जाता है बैटरी में जो यूज़ करते हैं ACID, उसका पीएच मान कितना होता है। लेमन जूस का पूछ लेते हैं, लेमन नींबू हम लोगों को पता है ACID है, तो इतना तो हमें आइडिया लग जाएगा कि सात से कम होगा, क्योंकि सात से कम ACID होता है। तो लेमन का पीएच मान होता है हमारे दो। एप्पल जूस, सेब का जो जूस होता है उसका पीएच मान होता है तीन। टमाटो जूस का चार। ये कॉफ़ी, कॉफ़ी का काफ़ी बार आता है, ये इंपॉर्टेंट है। कॉफ़ी का होता है पाँच। मिल्क, दूध जो हम लोग यूज़ करते हैं उसका होता है छः, मिल्क भी इंपॉर्टेंट है। और वाटर का तो ध्यान ही रखना, वाटर न्यूट्रल होता है हमारे, वाटर का सेवन पीएच होता है, ठीक है। कॉफ़ी का पूछ लेते हैं, मिल्क का छः होता है, वाटर का सात होता है, एग अंडे जो होते हैं उनका आठ होता है, बेकिंग सोडा का भी पूछा जाता है। अब हम लोगों को ये पता है बेकिंग सोडा बेस होता है, मतलब क्षार है, तो इसका सात से तो ज़्यादा होगा, तो कितना होता है इसका नौ। Milk of magnesia, milk of magnesia का फॉर्मूला होता है M G O H two, इसका पीएच मान होता है दस। कोई बता सकता है एम जी ओ एच का होल ट्वाइस ये हम किस में यूज करते हैं, क्या होता है मिल्क ऑफ मैग्नीशिया? इनो सुना होगा आप लोगों ने, काम शुरू करे सिर्फ छः सेकंड में, तो वो क्या होता है हमारे मिल्क ऑफ मैग्नीशिया। आप जब कभी भी एसिडिटी हो जाती है तो हम लोग सुनते हैं ना कि इनो खा लो, इनो यूज़ कर लो, इनो मतलब मिक्स करके पी लो। क्यों बोलते हैं ऐसा? क्योंकि उसमें बेस होता है milk of magnesia, magnesium hydroxide होता है, तो वो एसिडिटी को कम कर देगा। एसिडिटी, एसिडिटी हो गई हमारे, हम बेस यूज़ करेंगे तो बैलेंस हो जाएगा ना, इसलिए हम लोग इनो यूज़ करते हैं। और इनो का फार्मूला होता है हमारे magnesia, milk of magnesia, M G O H का होल ट्वाइस, ठीक है। तो ये ध्यान रखना चीज़ें थोड़ी थोड़ी। इसका पीएच मान होगा दस। अब आपको इतना तो ध्यान रहेगा ये बेस है तो सात से ज़्यादा होगा, तो क्या होता है इसका दस। साबुन, सोप जो हम यूज़ करते हैं वो भी बेस होता है, उसका होता है बारह। अमोनिया सॉल्यूशन, ड्रेन क्लीनर, इसका इतना नहीं पूछा जाता, ये चार पांच इंपॉर्टेंट है ना यहाँ से यहाँ तक। मिल्क का और ये milk of magnesia, baking soda का पूछते हैं, कॉफ़ी का, लेमन जूस, गैस्ट्रिक ACID, ये सब चीज़ें आप लोगों से पूछी जाती हैं, ठीक है। ये देखो ये सात पे क्या है न्यूट्रल, और ऊपर की तरफ जा रहे हैं मतलब सात से कम जा रहे हैं तो एसिडिक करेक्टर बढ़ रहा है, और सात से नीचे जा रहे हैं तो अल्कलाइन करेक्टर, अल्कलाइन मतलब बेस।
आप लोगों ने नहीं दो नाम सुने होंगे। अगर एल्कलाई, एक तो सुनते हैं अपन एल्कलाई और एक सुनते हैं बेस, क्या ये दोनों चीज़ें एक ही है? दोनों क्षार ही होते हैं क्या? एक ACID होता है, एक बेस होता है, फिर ये एल्कलाई क्या है? कई जगह हम एल्कलाई यूज़ करते हैं वर्ड और कई जगह बेस यूज़ करते हैं। क्या डिफरेंस है दोनों में? एल्कलाई क्या होता है और बेस क्या होता है? तो एल्कलाई भी एक तरह का बेस है जो पानी में सॉल्यूबल होता है, ठीक है। लिख सकते हो एल्कलाई का bases that are soluble in water, ठीक है, वो होते हैं हमारे एल्कलाई। जैसे कि NaOH, NaOH पानी में घुल जाता है, सॉल्यूबल होता है, तो ये क्या होता है हमारा एल्कलाई। तो ये वर्ड ध्यान रखना, एल्कलाई वो बेस होते हैं, वो क्षार होते हैं जो पानी में घुलनशील होते हैं, सॉल्यूबल होते हैं वाटर में। तो एग्जाम्पल हो गया जैसे NaOH, सोडियम हाइड्रोक्साइड है हमारा, वो पानी में घुल जाता है, सॉल्यूबल होता है, तो वो क्या होता है हमारा एल्कलाई, ठीक है। तो आज तो हम इतना ही कवर करते हैं। ACID का हम लोग पढ़ चुके, बेस का हम लोगों ने देख लिया और आज सॉल्ट का मतलब लवण का भी हम लोगों ने कवर किया। अब आगे वाली वीडियो में हम लोग इसके क्वेश्चंस करेंगे, मतलब इस चैप्टर से रिलेटेड जो भी कंपटीशन एग्जाम में पहले क्वेश्चंस आ रखे हैं या फिर जिनके आने के चांसेस हैं वो कवर करेंगे हम लोग, ठीक है। तो आप ये लोग रिवाइज कर लेना ये चीज़ें तब तक, ACID क्या होता है, बेस और सॉल्ट, ये टेबल अच्छे से कर लेना, पीएच वाला टेबल अच्छे से कर लेना, ठीक है। बाकी नेक्स्ट वीडियो में हम प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे, ठीक है। तब तक के लिए गुड बाय।